नमस्कार, आदर्श शिक्षण संस्थान की ऑनलाइन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। पाठ तीन का भाग दो पढ़ने जा रहे हैं। इसके पहले भाग में हमने प्राकृतिक रेशे व संश्लेषित रेशों के बारे में पढ़ा और ये जो प्राकृतिक रेशे हैं, रुई व जूट, हमें कैसे प्राप्त होते हैं और किस तरह से इनकी खेती की जाती है, इसके बारे में भी हमने पढ़ा। अब हमको रेशे तो प्राप्त हो गए, लेकिन उस रेशों से हम तागा किस तरह से बनाते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो हमारा पहला टॉपिक है सूती तागे की कताई। आप स्वयं सूती तागा बनाने का प्रयास कर सकते हैं। हम घर पर भी जो है सूती तागा बना सकते हैं और इस सूती तागा बनाने के लिए हमें रुई की आवश्यकता होती है। इस तागे को बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, इसके बारे में हम क्रियाकलाप चार में पढ़ेंगे। एक हाथ में कुछ रुई पकड़िए, दूसरे हाथ के अंगूठे तथा तर्जनी के बीच कुछ रुई की चुटकी भरिए और इसे धीरे धीरे रुई से बाहर की ओर खींचिए, जिस तरह चित्र में दिखाई गई है। जिस तरह से चित्र में एक व्यक्ति रुई के पुंज को अपने हाथ की उंगली तथा अंगूठे से दोनों ओर खींचकर ऐंठ रहा है और इसी ऐंठन के द्वारा उसको तागा बना रहा है। रेशों को लगातार ऐंठने, ऐंठते रहिए। क्या आपको तागा बन, क्या आप तागा बना सकते हैं? तो इसी प्रक्रिया के द्वारा जो है हमें रुई से सूती तागा बना प्राप्त होता है। रेशों से तागा बनाने की प्रक्रिया को कताई कहते हैं। किसी भी रेशे से जब तागा बनाने की जो प्रक्रिया होती है वह कताई कहलाती है। इस प्रक्रिया में रुई के एक पुंज से रेशों को खींचकर ऐंठते हैं। ऐसा करने से रेशे पास पास आ जाते हैं और तागा बन जाता है। जब हम किसी रुई के पुंज को इस तरह से खींच कर ऐंठेंगे तो उसके जो और छोटे छोटे रेशे हैं उसको क्या हो जाते हैं, ऐंठने पर पास पास आ जाते हैं और उससे तागा बन जाता है। कताई के लिए एक सरल युक्ति हस्त, जो ये कताई है उसके लिए सरल युक्ति हस्त तकुआ का उपयोग किया जाता है, जिसे तकली कहते हैं, जो कि आपको चित्र में दिखाई दे रही है। हाथ से प्रचलित कताई में उपयोग होने वाली एक अन्य युक्ति चरखा है। चरखा आपने देखा होगा और चरखे का उपयोग कौन करते थे? राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन के एक पक्ष के रूप में लोकप्रियता प्रदान की थी। उन्होंने जो चरखा चलाया था और चरखे से जो है स्वयं का हस्त हस्त निर्मित जो सूती धागा है वो बनाया और कपड़ा खुद ही वो बनाते थे।
उन्होंने लोगों को हाथ कते तागों से बुने वस्त्रों को पहनने, यानी खादी वस्त्रों को पहनने के लिए जो है प्रोत्साहित किया था तथा ब्रिटेन की मिलों से जो बना कपड़ा आयात होता था, अपने देश में आता था, उसका बहिष्कार करने के लिए प्रोत्साहित किया था। खादी के प्रचलन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने 1956 में एक संगठन का निर्माण किया, जिसे खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग कहते हैं। वृहद पैमाने पर तागों की कताई का कार्य कताई मशीनों की सहायता से किया जाता है। आजकल जो है जनसंख्या बढ़ती जा रही है। अगर हम चरखे के द्वारा कताई करेंगे तो सबके लिए वस्त्र उपलब्ध नहीं हो पा रहा, इसलिए जो ये कताई का कार्य है वो मशीनों द्वारा किया जाता है। कताई के पश्चात तागों का उपयोग वस्त्र बनाने में किया जाता है।